नमस्कार आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकर जी एंटी स्पेशल और मैं हूँ आपके साथ शगुफता साहिल देव आज आपको करवाएंगे बाबा बर्फानी के दर्शन आज के जी एंटी स्पेशल में बाबा बर्फानी की करेंगे अगवानी देखे बाबा बरफानी के दर्शन होते ही मन में पावन रुमांच होने लगता है सचमुझ भागिशाली हैं वो तमाम लोग जो दुर्गम पहाडियों पर नामुम्किन से लगने वाली चड़ाई को चड़कर पवित्र गुफा में बाबा बरफानी के दर्शन करने आते हैं इस बार ये पवित्र तीर्थ यात्रा 29 जून से शुरू हो रही है लेकिन उसकी तैयारियां एक पकवारे पहले से ही शुरू हो गई है शुरूदालूं के जमू कश्मीर पहुंचने से पहले देश के तमाम हिस्सों से शुरूदालूं की नीज स्वार्थ सेवा करने वाले सेवादार पहुंच चुके हैं श्रधालूं के लिए मुफ्त भंडारे और दूसरे जरूरतों की विवस्था की तैयारियां भी चरम पर है अगर बाबा बर्फानी के दर्शन का फल परमपत की प्राप्ती है तो श्रधालूं की सेवा का पुन्य फल भी मोक्ष से कम नहीं है जकड़ा बीर बजरंगे जकड़ा बीर बजरंगे ये उद्गोश है अनादिकाल से चलिया रहे अमर्नाथ यात्रा की तैयारियों के पावन आगास की 29 जून से शुरू हो रही पवित्र अमर्नाथ यात्रा को लेकर अमर्नाथ शाइन बोर्ड और जम्मो कश्मील सरकार के साथ मानव सेवा के भाव से अनुप्रानित श्रधालों भी कमरकस की तैयार है अमर्नाथ यात्रा की अलोकिक आभा ऐसी है कि श्रधालों के पहुचने से करीब हफते भर पहले ही मानवता की सेवादार देश के अलग-अलग हिस्से से यात्रा मार्क के मुक्तिलफ जगहों पर पहुचकर मुफ्त भंडार वगेरा की तैयारियों में चुट जाते है ताकि देश और दुन्या के अलग-अलग हिस्सों से आने वाले श्रधालों को भोजन पानी और दूसरी जरूरी चीजों के लिए परेशानी न छेलनी पड़े ये सेवादार धन को बेद नहीं होते लेकिन मानव सेवा और भगवान भोली के प्रति सेवा और श्रधा का अवेग ऐसा है कि इस मौके पर अपनी मेहनत की जमा पूंजी लुटाने में इन्हें आनन्द की अनुभूती होती है हाओ क्या हम लोग तो कुल मिला के मानव सेवा पे समर्पित हैं भूले संकर की सेवा करना हम लोगों का परमसो भाग्य है जो बाबा ने हमको चुना इस कारे के लिए इस पुनित कारे के लिए हम यहाँ पर हर साल सेवा के लिए आते हैं भक्तों की सेवा हमको तो भक्तों में ही भूले नात के दर्सन होते हैं भगवान भोले का जैकारा लगा रहे ये लोग देश के अलग-अलग हिस्सों से चम्मु के भगवती नगर्स्थित यात्री निवास पहुँचे हैं पूरे साजो सामान के साथ और पलक पावडे बिच्छा कर शधालों की रह देख रहे हैं ताकि सेवा का मौका मिल सके उधर जम्मु कश्मीर प्रशाशन ने जम्मु स्थत यात्री निवास भवन को अमरनाथ यात्रियों के ठहरने के लिए चाक चौबंद कर दिया है दरसल अमरनाथ यात्री 28 जून को पहलगाम या बालताल बेस कैम्प रवाना होने से पहले इसी यात्री निवास में आकर ठहर रही हैं इस समय हम मौझूद हैं जम्मु के यात्री निवास भवन के बाहर और यहाँ पर अगर हम देखें तो भगवान भोले नाथ के भक्तों के आने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है मेरे साथ इस समय कुछ दालू जुड़े हैं जो के महराश्ट से आए हैं और यह बगवान भोले नाथ के दर्शनों के लिए कश्मीर घाटी जा रहे हैं अमरनाथ के दर्शनों के लिए हम इनसे बातचीत करते हैं जी आप बताए आपका नम जै बावनकर कहां से आप सिवादार हो यश्रधालू अमरनाथ यात्रा के दौरान इनके चहरों पर अलॉकित चमक और मन में परम सुकून का भाव साफ नजर आता है इस बार ये यात्रा 29 जून से शुरू होकर सावन पोर्णिमा के पावन अफसर पर 19 अगस्त को खतम होगी 52 दिन के इस धार्मिक और अध्यात्मिक यात्रा के दौरान जम्मू से लेकर कश्मीर घाटी तक की फिजा में गजब की रौनक घुल जाती है इस बार यात्रियों का पहला जथा 28 जून के सुभे इसी यात्री निवास से पैलगाम और बालटाल बेस कैम्प के लिए रवाना होगा ताकि 29 जून के सुभे वो पवित्र गुफा के दर्शन के लिए आगे की यात्रा प्रारंब कर सके हाला की हाल फिलाल जम्मो सन्भाग में हुई आतंकी घटनाओं को देखते हुए जम्मो कश्मीर प्रशाशन के लिए यात्रियों की सुरक्षा शुनिश्चत करना सबसे बड़ी चुनाती है प्रशाशन इसके लिए अपनी ओर से हिला हवाले की कोई गुझाइश नहीं छोड़ रहा आप यहां पर भी देख सकते हैं जूकर सुरक्षा कर्मी है स्रिफर डॉग्स का भी यहां पर सहरा लिया जाता है बार बार ताकि यहां पर कोई अप्रिय घट्टा ना हो तो सुरक्षा के जो प्रबंध है वो चाक चोबंध है आप देख सकते हैं कि जम्मो कश्मीर पुलीस की भी यहां पर गाड़ियां हैं काफी सारी जो पुलीस बल है वो भी आतिरिक संख्या में यहां पर मौजूद है वो भी यहां पर तैनात है तो यात्रियों का पहला वागत की तैयारिया यहां पर चल रही है। जबकि बालटाल बेस कैम से उन्हें करीब सोना किलोमेटर की कठिन चड़ाई चड़ने पड़ती है। फैलगाम के रास्ते चड़ाई जादा तुर्गम और लंबी होने के बावजूद जादतर श्रधालू इसी मार्क को चुनते हैं। इसलिए क्योंकि इस मार्क पर उन्हें चंदनवाडी और पंचतरनी जैसे पावन और सुर्मय धामों के दर्शन का भी सौभा के प्राप्त हो जाता है। तरसल सनातन धर्म में मोक्ष की अत्यंत महिमा है। और ऐसी मान्यता है कि बाबा बरफानी के दर्शन मात्र से भगवान भोले भक्तों को अपना परमधान सहज ही प्रदान कर देते हैं। जम्मु से सुनील शिभट के साथ ब्यारो रपोर्ट को ड्यूस टुडे। अमरनाथ यात्रा की शुधालूं के लिए सुविधा का इंतजाम करना अगर चुनौती है तो उससे भी बड़ी चुनौती है उनकी सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम। जम्मु कश्मी प्रशासन इस प्रदेश में एक्टिव तमाम एजंसियों के साथ मिलकर शुधालूं की चाक चौबन सुरक्षा सुनिश्चित करने में शिद्दत के साथ जुटा हुया है। पुलिस, पैरा मिलिटरी और सेना से लेकर इंटेलिजेंस एजंसियां पूरी तरह से अलर्ट हैं ताकि इस यात्रा में खलल डालने की मंचा रखने वालों को सबक सिखाया जा सके। अमर्नात यात्रा के दोरान इस बार तीर्थज़्यों की सुधाओं में पहले के वर्षों के मुकाबले काफी बढ़वुत्री की गई है। पहलगाम और बालटाल बेस कैम से पवित्र गुफحा के मार को पहले के मुकाबले काफी चोड़ा कर दिया गया है। और सड़क किनारे फेंसिंग भी मजबूत कर दी गई है इससे शुद्धालों के लिए चड़ाई न सिर्फ थोड़ी आसान हो जाएगी बलकि पहले के मुकाबले काफी सुरक्षित भी हो जाएगी पहले के तुनला में आप यात्रा रूख काफी चोड़ा कर दिया गया है आप सब लोगों को ध्यान होगा कि पिछले साल उसकी चोड़ाई बढ़ाई गई थी कुछ स्टेज थे जहां वो नहीं बहु सकी थी बियारों ने इस बार उसे भी बढ़ा दिया है तो मुझे लगता है कि सबसे सुविधापुर के यात्रा इस बार यात्री कर सके है यात्रा के दौरान किसी शृध्धालू को अगर कोई हिल्थ इशू होता है दोस्के निराकरण के लिए स्वास्त सेवा की भी बेहतरीन विवस्था की गई है जमुकश्मीर के एलजी मनोज सिंधा ने मंगलवार को बालटाल वेज कैम्प पर डियाडियो के सोब बेट के अस्पताल का उठाटन किया इस अस्पताल में बुनियादी स्वास्त सेवाओं के अलावा एडवांस ट्रीट्मेंट की भी विवस्था की गई है अनुचेद 370 के खात्मे के बाद अमरनाथ यात्रा के शुद्धालों की सुविधाओं में लगाता इजाफा किया जा रहा है जिसकी बज़ा से 2019 के बाद हर साल शुद्धालों की तादाद बढ़ती जा रही है साल 2022 में 3,4,000 तीर्थियात्रियों ने पवित्र अबनाथ गुफा के दर्शन किये थे जो 2023 में बढ़कर 4,5,5,5,5 हो गए इस साल तीर्थियात्रियों की तादाद 5,5,5 को पार करने की उमीद है हलांकि सुविधाय मुहाया कराने से जादा बड़ी चनौती शुद्धालों की सुरक्षा सुनिश्चित करने की है शुद्धालों के लिए चाक चोवन सुरक्षा करने के लिए जम्मु कश्पीर प्रशासन पिछले एक पकवाडे से युदस्तर की तयारियों में जुटा है जम्मु कश्पीर के अतरिक्त पुलिस महानिदेशक बीते शनिवार को स्वयम सुरक्षा व्यवस्था का जाइजा लेने पहुँचे और पुलिस अधिकारियों के साथ उन्होंने समीक्षा पैठकी यातरा के लिए न हमने बेसिकली जो इंजामात किये हैं उसका हम लोग रेविव कर रहे हैं और कट आफ टाइमिंग्स का जो इंप्लिमेंटेशन है उसको मेंचर करेंगी ताकि यातरा का जो फ्लोर है आपका जमू से कश्मीर के तरफ और कश्मीर से जमू के तरफ वह एक क प्तलिक विवागों के लोग हैं उनको डिप्ला करेंगे ताकि यातरा का मोमेंट स्मूध रहे हैं कि कहने की जरूरत नहीं कि ये सब कवायदे देशतगर्दों के नापाक मनसूबों को नाकाम करने के लिए चार्ग चौबन तैयारी को लेकर हैं उधर बालटाल और पहलग का माने तो जो भड़ोतरी दी गई है अगर आप जो फैसलिटीज की बात करें यह सुविदाये यातरी की जाती है उसमें काफी जो है इंप्रूमेंट आई है पिछले दो साल में जाहें उनके रहने की जगा हो टेंटिंग हो एकॉमडेशन हो या फिर चिकित्सा की इस बड़ी है और हमने देखा है कि एक जो इस नदालों से बड़ी जो बस थी उसमें भी हमला हुआ रियासी में तो उसे साफ ये बात होती है कि यातरा पेली जो है खत्रा मंडरा रहा है और उसको देखने हुए जो सुरक्षा के प्रबंध है इस बार भी काफी जादा जो 52 दिन की अमर्नाथ यातरा को निर्विग्न संपन कराने के लिए जमुकश्मीर प्रशासन ने 360 डिगरी का इंतिजाम किया है यही वज़े है कि श्रधालू भी बेखौफ होकर यातरा के लिए रेजिस्ट्रेशन करा रही है आपको बता दें कि 15 अप्रेल से रेजिस्ट्रे जमुकश्मीर के उप्राजपाल जबसे इस केंद्र शासे प्रदेश के LG बने हैं अमर्नाथ यातरा को सुविधा संपन बनाने और सुरक्षित बनाने की मोहिम में जुटे हुए हैं इसमें कोई संदे नहीं कि उनके LG बनने के बाद सुविधा और सुरक्षा दोनों ही लिह से अमर्नाथ यातरा में प्रांतिकारी बदलावाया है यही वजह है कि अमर्नाथ यातरियों के तादाद 2020 के बाद से लगातार बढ़ रही है अमर्नाथ यातरा को लेकर जम्मु कश्मीर के उपराजिपाल मनोज सिन्हा काफी संजीदा है 6 अगस्त 2020 को LG बनने के बाद से ही मनोज सिन्हा अमर्नाथ यातरा के लिए सुविधाय बढ़ाने और इसे सुरक्षित करने के लिए लगातार बड़े-बड़े कदम उठा रही है इस बार भी वो काफी एक्टिव नजर आ रही है बीते शनिवार को मनोज सिन्हा ने सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा के लिए राज्य में कारेरत, विभिन एजिंसियों और एड्मिस्ट्रेशन के अधिकारियों के साथ एक हाई लिवल मीटिंग की इस मीटिंग में चीफ सेक्टरी अटल डुलो, डीजिपी आरार स्वैन और जमू के डिविजन कमिशनर रमेश कुमार समेथ तमाम बड़े अधिकारियों ने शिरकत की मनोज सिन्हा ने जमू कश्मीर के लोगों से अमरनाथ यात्रा को काम्याब बनाने के लिए सहयोग की अपिल भी की मैं फिर जमू कश्मीर के निवासियों से विशेस रूप से जिधर से यात्रा गुजरती है इस शेतर के रहने वाले नागरिकों वादी के नागरिकों से आगरा करूँगा कि आप ने पुरातन काल से इस यात्रा को अपनी यात्रा मान करके इसमें पूरा सहयोग किया है देश भर से आने वले सब धालूगों का ख्याल लखा है मुझे विश्वास है इस साल भी उस परमपरा को लोग कायम रखेंगे और जमू कस्मीर की एक अच्छी छवी पूरे देश और उनियाम बने इसमें सब लोग सहयोग करेंगे दरसल सुरक्षा को लेकर हाई लेवल मीटिंग करने से पहले मनोज सिन्हा शनिवार को ही बाबा बरफानी की इस साल हुई प्रथम पूर्जा में वर्च्वल माध्यम से शामिल हुए मनोज सिन्हा ने राजभवन से ही अमर्नाद गुफा में हुई प्रथम पूर्जा में शिर्कत की और बाबा बरफानी का धर्शिन कर उनकी प्रदक्षिना कर यात्रा निर्विग्न संपन कराने का आशिरवाद मांगा इस दोरान मंदिर के पुजारियों ने विदिवत मंतरो चार के साथ बाबा बरफानी की विदिवत पुजार चिना की इस मौगे पर मनोजी सिंधा ने कहा कि श्राइन बोर्ड और जमुकश्मीर प्रशासन ने श्रधालवों के लिए इस बार काफी अच्छी व्यवस्था की है सिराइन बोर्ड ने और जमुकश्मीर प्रशासन ने देज भर से आने वाले सरधालों के लिए अच्छे इंतजाम किये हैं पिछले दो वर्सों में यातरा सुईधाओं में काफी बढ़तरी हुई है इसमे कोई संदेय नहीं कि अमर्नात की पवित्र गुफा जहां एक और शुधालवों के लिए आस्था का अप्रतिम केंद्र रही है तो वहीं दूसरी तरफ स्थाने लोगों के लिए रोजगार के भी अवसर मुहाया कराती है यही वज़े है कि जम्मु कश्मीर के स्थाने लोग पूरे साल इस यातरा का बेसबरी से इंतजार करते हैं और कोशिश करते हैं कि उनकी तरफ से यातरियों को कोई दिक्कत पेश ना आए गेरो रिपोर्ट गुड़नीस तोड़े और जलिए जीन्टी स्पेशल की स्थास पेशकर्ष में मेरे यारी शगुफता के साथ फिलहाल इतना है लेकिन जीन्टी पर अच्छी खबरों का सिल्सिला लगता जारे है तो आप देखते ही है गुड़नीस